कौन कहता है आस्मां में छेद नहीं हो सकता एक पत्थर तो तब्यत से उच्छालो या B developing और कौन कहता है कि मेठ आने सरकाि एक बार दस निम्न तो दे दिजिए देखिए बिल्कुल सिर्फ 10 मिनट और 10 मिनट बाद आपको फील वोगा कि रेल से सम्यें निले ट्रेन से सम्य้म रेल काड़ी से सम्यूअ जोब्रकि कोस्ण में आएगा उसकöyle 50% सॉलीशन आपके आद में सिर्फ 10 मिनट में सबार किरेंस 15 पर्सेंट सॉ लेशन में कर सकते हैं 20-50 पर से अगले 20 मिनट के लगेंगे अपने पास तीन सवाल है यहां पर इसके बात कौशन तीक वाशन और लेकर आएंगे और यहां पर हर कौशन में खरकर एक चौनसेट छे साथ कौशन है और चेसे साथ कौंसेट रेल संबंदित सवाल काम खत्म फिनिश इन तो सब्सक्राइब जाएंगे बस आपको ध्यान से बेखना है कि सुल्यूशन का तरीका क्या है और बेजिक एक बात याद रखनी है कि कि किलो मिटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए फाइफ अपॉन 18 से मुल्टिक्लाई करते हैं और यह फाइफ अपॉन 18 कहां यह भी हम बात कर चुके हैं और समय को ध्यान में रखते हुए डारेक्ट शुरू करते हैं कॉशन और वही सलुशन में एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि यूनिट सेम होनी चाहिए मात्रक सेम होना चाहिए चाहे चाल हो चाहे समय हो चाहे दूरी हो तेक पहला सवा बहत्तर क किलोमेटर पर आवर की चाल से जारी साथ मीटर लंबी रेलगाडी एक बिजली के खंबे को कितनी देर में पार करेंगी तो सवाल यह है कि एक रेलगाडी है जिसकी लंबाई है साथ मीटर और वो उसकी चाल कितनी है तो वो चल रहे है बहत्तर किलोमेटर पर आवर की स्पी तो ताइट पराबर क्या होगा इस पर्मूले और स्पीड भी दी हुई है लेकिन सवाब पहला देखे यहां Lew the concept चुपाूगा कें अगर कोई गी इंगी किसी कन्हें आप्याक्ति को यह एसी छीच को पार कर रही है जिसका बित जिसकी मोटाई नेकलीजिबल है जिसकी मोटाई को हम काउंट नहीं कर रहे हैं तो रेलगाडी को पार करने में उतना ही समय लगेगा जितना अपनी लंबाई को पार करने में समय लगेगा ध्यान दीजिए अगर कोई चीज ऐसी है बीच में जिसको यहाँ दूरी होगी वो दूरी बराबर होगी रेल-बाई कि तो यहां दूरी कितनी हो गई 60 G で स्पीड गतनी है 72 होगा लेकिन इस जा द्र है किलो मितर को हम इसको किलो मितर पर आवर को बदलेके रचलों से कैंड में बदलें एक लिए 5 Racine Set Ste दिमाग में सेट होनी चाहिए अब यहां से देखिए 18 दुनी 36, 18, 34, 24, यह 4 बार में कटा 18, 24, उबर है 60 और निचे आगया 5, 24, 20 कहां से आया रही? बाहतर चाहिए 4 बार में तो यहां चाहिए और यहां पाँच, चाहर बार में चाहिए 20, जिरो से जिरो कटा, दो से कट गया 6 कितनी बार में, 3 बार में, तो यह 3 किसमें आयगा? सेकेंड में क्यों सेकेंड में आएगा टाइम है और टाइम आवर या मीनट में क्यों नहीं आएगा क्योंकि हमने डिस्टेंस को लिया है किसमें मीटर में लंबाई किसमें लिया है मीटर में और चाल भी हुई थी किलो मेटर पर आवर उसको बदल लिया किसमें मीटर पर सेके में इसलिए टाइम किसमें आजा तो इस तरीखे से इसका असर हुआ त्री से और यहां पर हमने क्या concept सीखा हमने सीखा कि अगर कोई ट्रेन रेलगाड़ी अगर एक बिजली के खंडे एक व्यक्ति को पार कर रही है तो उसे इतना ही समय लगेगा जितना खुद की लंबाई को पार करने में समय लगेगा यह फायदा कहा आएगा जब डिस्टेंस यहां पे नहीं भी रहेगी तो वही डिस्टेंस लेंके जो लंबाई एक ट्रेंड की वही डिस्टेंस लेंके यहीं कॉंसेट है यह पहला क्वेशन था अब देखते हैं दूसरे कॉंसेट में दूसरा कॉंसेट छुपा हुआ है दूसरा कॉंसेट के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा क्वेशन तो क्या है वही कि 350 मिटर लंबी रेल-गाडी रे कि इसके पहले क्वेशन में क्या था कि बिजली के खंबे को पार कर रही थी जिसकी मोटाई को निगलेक्ट कर दिया जाता है लेकिन यहां पे घुफा की लंबाई दी कुई है कितनी 250 मिटर तो सोचने वाद पचा और आगे कितनी देर में पार करेगी यहां पे 50 निकालना ह लेकिन सवाल यह है कि डिस्टेंस क्या होगा तो कॉंसेट क्या है कि अगर फुल की लंबाई है, गुखादी लंबाई है, प्लेटफॉम की लंबाई है, और कोई ट्रेन की खुद की अपनी दो लंबाई होगी ही, जब इसको ये पार करेगी, ये ट्रेन इसको पार करेगी, तो इसे अपनी लंबाई और प्लस में इस प्लेटफॉम की भी करने में यानि यहां पे जो डिश्टेंस होगा उनको क्या करेंगा प्लस कर देंगे और कुछ नहीं करना है बाखी सारी बाद ने फॉर्गेट कर दीजिए बस एक बात मन में रखें दिमाग में कि अगर ट्रेंड की लंबाई के साथ साथ पुल की लंबाई या गुफा की लं बाई आ गई तो उन दोनों को हम क्या करेंगे प्लस कर देंगे और वहीं दिश्टेंस मिलेगा हमें तो 350 प्लस 250 350 अब प्लस में हो गया कितना 250 तो भई इसको काटना पिड़ना शुरू कर गया थारत यां चरूवन तीन से कट गया उपर कितना आगया वहीं प्लस कर देंगे तो 0, 0, 6, 6 सवाया और नीचे 5 त्याई 15 15 कैसे 5 तो यहां उपर से बचा थारत से चरूवन कटा तीन बार में तो 5 त्याई 15 अब 15 का साथ होता है वही तो चार बार में कटा और 0 यानि यह अच्छा टाइम निकालना है कितना या 40 तो इसकी यूलिट क्या होगी सेकेंड में कितना 40 सेकेंड बहुत अच्छे अगर इस बीट ट्रेंट की 16 किलो मेटर की गती है और उसकी लंबाई ट्रेंट की 250 मेंटर है तो 350 मेंटर है, तो 250 में नमदी बार करने में कितना सेकेंड समय लेगी वही 40 सेकेंड बहुत अच्छे के दो हुशन दो कॉंसेप्ट और यहां पे हमारा आता है इस्रा कॉंशन और तीसरे कॉंसेप्ट में तीशरा थी चुपा हो गारे और वह क्या है अगर आप समय दे लेते हैं, सिर्फ दस मिनट इमानदारी से, इमानदारी बड़ी चीज है, इमानदारी होनी चाहिए, तो आपको दुनिया की सबसे महनी चीज मिले लिए, सुकून, सुकून, इस बात से कि आपको ऐसे क्वाशन आते हैं, दुनिया की सबसे महनी चीज क्या ह तो आईए सुकून फूरते हैं और वो भी ज्यान के साथ एक रेलगाड़ी है 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म देखिए फिर से लंबाई आ गई रेलगाड़ी की लंबाई नहीं है लंबे प्लेटफॉर्म ये प्लेटफॉर्म की लंबाई है को 10 सेकेंड में पार कर लेती है प्लेटफॉर्म की लंबाई भी है और इसको कितने दिर में पार कर लेती है 10 सेकेंड में तथा एक खंबे को पार करती है 4 सेकेंड में खंबे की लंबाई नहीं दिया जाता चोड़ाई जो ग्रित है खंबे की वो नहीं भी जाती निग्लेक्ट कर दी जाती है उसको पार कर प्रम्याद तीसरा तो चुटकी में बनेगा लंबाई निकालना है किलो मिटर पर आवर में तो भई यहां पे दिया क्या है पहले चीन मान दिया कि रेल गारी की लंबाई लंबाई रेल गारी की कितनी है एक्स है एक्स मीटर रेल गारी की लंबाई कितनी है एक्स मीटर है अब यहीं ऐसा में निकालना है अच्छा अगर एक्स मीटर लंबी रेल गारी एक खंबे को चार सेकेंड में पार कर रही है तो उसकी चाल क्या होगी चाल क्या होगी भई जितनी दूरी चली दूरी कितनी च Q1. लेकिन क्यों बना? क्योंकि यहां 120 मीटर लंबा प्रीटफॉर्म है. अब बदाइए, जब 120 मीटर लंबा प्रीटफॉर्म को 10 सेकेंड में पार कर रही है. तब इसकी चाल क्या हो जाएगी? तो भई, 10 सेकेंड टाइम गे रही है. न बहंगे चार सेकंट पहले था अब दोरी बदल गई अब धूरी बदल गई है, ईतनी ही धूरी रिल्काड़ी लंबाई उतनी लंबाई उतनी लगर टोरी चलेघी। लेकि साथ में जितनी लंबाफ लेइन राप्れंटींट है 500 मृल लगा चाल है और यह दूसरा equation हमने बना दिया यह की चाल है दुनों रेल गाड़ीकी चाल है तो दोनों आपस में क्या equal है क्योंकि रेल गाड़ी एक ही चाल से चल रही है इंक्तर यहां x upon 4 बराबर हो जाएक Mod상 के कितने के कितने के X प्लस 120 अपॉन में 10 के solve करिए solve करने का तरीका cross multiply इसको 10 का X में गुड़ा करेंगे तो कितना जाएगा 10 X और जब इसका multiply होगा तो ध्यान देंगे कि इसका multiply दोनों के साथ हो बाधिक के साथ नहीं कितने के साथ दोनों के साथ तो 4 का X में हो गया गितना है आए 4 X और प्लस में 12 का 4 में 12 का 48 जीरो लग गया 480 अब X की value निकाल दी है X की ही तो value निकाल दी है ताम ओके है X वाला एक तरफ इधर देंगे पहले से 10 X 4 X इधर जाएगा तो माइनस का 4 X क्योंकि बीच में equal लगा है और प्लस माइनस multiply divide sign change हो जाता है तो कोई sign नहीं तो plus दर गया तो माइनस बराबर किसके 480 के अब यहां से देखिए कितने X बचे 6 X बराबर कितना 480 तो X बराबर कितना आ गया वही 6 को दिवाइड में देजिए 480 वही 6 तो X बराबर देखिए आठ चाफार तालेश आठ और 0 बच गया 080 मीटर मीटर क्यों कि लंबाई हमने किसमें भी मीटर में तो ट्रेट की लंबाई कितनी आवी असी मीटर लेकिन अभी हमारा एंसर अदूरा है क्योंकि अभी हमें निकालना है जाल तो चाल निकाल लीजिए ना कोई पकल लीजिए जैसे हमने क्वेशन नंबर बंग ले लिया यही तो चाल ली है यहीं से निकल जाएगा क्या निकल जाएगा एक्स की वैलु आगी कितनी असी और नीचे कितना है फो है कर गया कितना आगया 20 चाल हमार 20 और चाल यह कितना की मीटर पर सेकेंड में क्यों मीटर पर सेकेंड में क्योंकि जो कि स्टेंस है 80 मीटर है और टाइम किसमें सेकेंड में लेकिन हमाएं एंसर किसमें चाहिए एंस यहां बात गया है मीटर पर आवर सेकेंड में दिया हुआ है किलो मिटर पर आवर में बदलना है तो इसी वैलू को पलट देते हैं काम हो जाएगा यानि 20 में उड़ा कर देंगे कितने से इसी वैलू को पलट के 18 अब चला गया और 5 नीचे 5 से पड़ गया इतनी बार में चार किलो मीटर कर रहा है मीटर से खिलो में बदल रह inve będar में और बदल रहे हैं मीटर हे में बदल रहा है किवह में गीूरण से इसको तो पर देंगे नीचे का उपर उपर का नीचे यहां पर होता है कॉस्चन नमबर 3 आपका समा और अगले वीडियो में हम लेकर आएंगे कॉस्चन नमबर 4 5 6 7 4 कॉस्चन चार और कॉंसेट और रेल समंदि सारे कॉंसेट क्लियर और उसमें बात की जाएगी जब डार्यां पर औरे वहां नेंड ही राएगी जिए इस पीछह कोई पीति श्रहां आ रहे है किसी इस पीड से तब दूरी निकामना आ समय मिल्के आमना या जो भी कुछ निकामना रहेगा उसमें बात होई खें अभी के जी के लिश्चाल